Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो एक बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट आ रही है सामने ICMR, यानी कि Indian Council of Medical Research और NIE के अंदर से। तो इसमें FRESHERS ELIGIBLE हैं और इसमें जो वर्क होगा वो आपके अपने पर्टिकुलर स्टेट में होगा। बहुत सारे स्टेट दिए हुए हैं, तो आपको अपने स्टेट में जॉब मिल जाएगी ICMR की तरफ से। गवर्नमेंट सर्विस है आपकी, शुरू में कॉन्ट्रैक्ट रहेगा, कितने मंथ कॉन्ट्रैक्ट रहेगा उसके बाद करेंगे। ऑनलाइन इसका इंटरव्यू होगा, FRESHERS ELIGIBLE है, इसमें सैलरी काफ़ी अच्छी आपको ये पे कर रहे हैं और कोई भी आपसे कोई एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन नहीं मांगी एक्स्ट्रा कि आपके पास ये चीज़ हो या वो चीज़ हो, सिंपल सा आपसे, आपसे मास्टर्स या यूजी मांगा या पीजी मांगा है, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट देख लेना। अप्लाई करने की प्रोसेस ऑनलाइन है, ईजी अप्लाई है और ऑनलाइन ही आपका इंटरव्यू होगा। तो आज की वीडियो लास्ट तक देख लेना, आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है ये वीडियो, ठीक है। तो यहाँ से जो एक्सपीरियंस बनता है आपका ICMR से रिसर्च वगैरह पर, तो आपका आगे यूपीएससी या जो भी वैकेंसीज आ रही हैं एनएचएम वगैरह में, वहाँ पर इनका एक्सपीरियंस आपका काम आता है हमेशा। तो ये वैकेंसी फ्रेशर्स के लिए है। तो बात करते हैं वैकेंसीज की, जो आपकी ICMR का डिपार्टमेंट है आपका नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एपिडेमियोलॉजी, तो वहाँ से ये वैकेंसीज है, ठीक है। तो बात करते हैं वैकेंसीज की। Application are invited for the project post mention below the eligible candidate prescribed proforma appended, ठीक है। फर्स्ट सितंबर 2022 को इसका रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आ गया था। जो पहली पोस्ट है वो 3 पोस्ट हैं, वो आपकी जो है वो एमबीबीएस वालों के लिए, इसकी बात हम नहीं करेंगे, हम सीधे अपनी जो अपने फील्ड की है उसकी बात करेंगे, तो उसके बाद कर लेते हैं। बट इसमें जो देखना पब्लिक हेल्थ वाले अप्लाई कर पाएंगे एमबीबीएस वाले में, इसमें सैलरी भी अच्छी अच्छी 1 लाख या 70 हज़ार के करीब सैलरी आपको मिलेगी। और उसके बाद जो पोस्ट हैं वो आपकी स्टैटिस्टिक्स वालों के लिए हैं, वो आप देख लेना, अगर किसी के पास स्टैट वगैरह है या स्टैट में जिसने पीएचडी वगैरह करी है तो वो देख लेना, उसमें सैलरी आपको forty eight to fifty thousand इसमें मिलेगी सैलरी। हम बात करते हैं जो मेन पोस्ट है वो है आपकी project research assistant. Number of position कितनी है, 10 है, जिसमें जनरल की 4 पोस्ट है, ओबीसी की 3 है, एस, एससी की 2 है, ईडब्ल्यूएस की 1 है। जो अदर कैटेगरी है अगर उनकी नहीं है तो वो इसमें भर, भर पाएंगे, ठीक है। बट जो ये प्रोजेक्ट रिसर्च असिस्टेंट है इसकी जो पोस्टिंग होगी वो चेन्नई होगी। अभी वीडियो स्किप मत करना, लास्ट में और वैकेंसीज भी हैं जो आपके अपने स्टेट में मिलेंगी आपको, ठीक है। ये जो 10 पोस्टें हैं, अगर इसमें आपका सिलेक्शन होता है ऑनलाइन इंटरव्यू से तो आपको प्लेस ऑफ पोस्टिंग चेन्नई में आपको मिलेगी। आपको इसमें ईमेल के थ्रू अप्लाई करना है, application form along supported document के साथ। आपको ये जो ईमेल आईडी यहाँ पर दी हुई है, इस ईमेल आईडी पर अपने डॉक्यूमेंट जेरोक्स सेल्फ अटेस्ट करके एप्लीकेशन के साथ आपको भेजने हैं। तो 10 पोस्ट हैं प्रोजेक्ट रिसर्च असिस्टेंट की। क्वालिफिकेशन क्या मांगा है, अगर आपने अपना BA sociology, BSW, BA social sciences, social sciences में साइकोलॉजी आती है, हिस्ट्री आती है, सब कुछ आता है, ठीक है। लाइफ साइंस या फिर पब्लिक हेल्थ में करा है, साथ में 3 ईयर का एक्सपीरियंस है यूजी के लेवल पर, तो अप्लाई कर पाओगे। अगर आपने मास्टर्स करा है अपना सोशोलॉजी में, msw में, सोशल साइंसेज में, जिसमें साइकोलॉजी आती है, ठीक है, सोशल साइंसेज में और लाइफ साइंसेज में, पब्लिक हेल्थ में या फिर एपिडेमियोलॉजी में, तो अप्लाई कर पाओगे। अगर आपने मास्टर्स करा है तो आपको कोई भी एक्सपीरियंस की नीड इसमें नहीं है, ये बात याद रखना, ठीक है।
Salary आपको मिलेगी इसमें thirty one thousand per month. और एज लिमिट देखो, अगर आप जनरल हो तो आपकी एज कितनी होगी, थर्टी ईयर, ओबीसी हो तो थर्टी थ्री ईयर, अगर एससी हो तो थर्टी फाइव ईयर आपकी एज इसमें रहेगी, ठीक है। और नेचर ड्यूटी क्या है, डाटा कलेक्शन वगैरह आपको करना है, और ड्यूरेशन आपकी इसमें नाइन मंथ रहने वाली है। अब बात करते हैं अदर वैकेंसीज की। ये प्रोजेक्ट टेक्नीशियन की वैकेंसी, इसमें भी नंबर पोस्ट कितनी है, दस है। तो इसमें टेक्नीशियन की है, तो आप देख लेना इसमें सैलरी काफ़ी कम है, सत्रह हज़ार। जो मेन पोस्ट है मैं सिर्फ उसकी बात करूँगा जो आपके स्टेट में आपको मिलेंगी, ठीक है। तो ये है वो पोस्ट, कौन सी है, प्रोजेक्ट रिसर्च असिस्टेंट। आपकी पोस्ट कितनी है, थर्टी पोस्ट है, याद रखना बहुत ज़्यादा पोस्ट हैं। ओबीसी जनरल की बारह पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस की तीन है, ओबीसी की आठ है, एससी की पाँच है, तो एसटी की दो हैं। सभी कैटेगरी में वैकेंसी डिवाइड है, थर्टी पोस्ट हैं। आपको ईमेल के थ्रू इसमें अप्लाई करना है, ये बात याद रखना। और ये आपकी ईमेल आईडी है, इसमें आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे, साथ में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को जेरोक्स करके सेल्फ अटेस्ट करके उसका पीडीएफ बना के इस ईमेल में आपको भेजना, ईमेल ये है, ठीक है। Application must be send with the subject as application for the project of research under, ये सबको आपको लिखना है ईमेल आईडी पर। अब कहाँ कहाँ किस किस स्टेट में कितनी पोस्ट हैं वो ध्यान से देख लो। उत्तराखंड में चार पोस्ट हैं, जिसमें आपकी रुद्रप्रयाग में होगी, गढ़वाल में, नैनीताल में और हरिद्वार में। उत्तराखंड में भी पोस्ट है, तो उत्तराखंड के बच्चे बहुत बोल पूछते हैं, तो वो ये देख लेना, ये फिल कर लेना। तेलंगाना में तीन पोस्ट हैं, तमिलनाडु में तीन पोस्ट हैं, मेघालय में तीन पोस्ट हैं, राजस्थान में तीन पोस्ट हैं। राजस्थान में कहाँ है, गंगानगर, जयपुर और बूंदी। उड़ीसा में तीन पोस्ट हैं, गुजरात में चार पोस्ट हैं, दिल्ली में चार पोस्ट हैं, B S A, chest clinic, chest clinic, L N chest clinic और एल आर एस, ठीक है। बिहार में इसमें तीन पोस्ट हैं। तो इतने ये स्टेट हैं। अगर आपके स्टेट इसमें नहीं आ रहा है तो आप दिल्ली में भी भर सकते हो। आप अगर आपको उत्तराखंड में हिल एरिया में काम करना है तो आप उत्तराखंड में फॉर्म भर सकते हो। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आप उसी स्टेट में आपके पास डोमिसाइल हो। इनमें से जितने भी स्टेट हैं फाइव टू सिक्स, किसी में भी आप भर सकते हैं जिसमें आपको सुटेबल लगता है। मेरे मानो तो उत्तराखंड में भर लेना, क्लाइमेट अच्छा है तो आपको काम करने में यहाँ पर मज़ा आएगा, ठीक है। क्वालिफिकेशन देखो, वही क्वालिफिकेशन है। अगर आपने बीए करा है सोशोलॉजी से, B S W social science यानी B A psychology, B A stat करा है, तो आपको थ्री ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। अगर आपने मास्टर्स करा है अपना सोशोलॉजी में, साइकोलॉजी में, M S W, M A statistics, M A bio, M A life science, M A public health या फिर एम ए एपिडेमोलॉजी, तो आपको कोई भी एक्सपीरियंस की नीड नहीं है। Masters in social social work, masters in sociology, master in psychology, master in public health, अगर इसमें मास्टर्स है तो बिना एक्सपीरियंस के फॉर्म चुपचाप से भर देना, अच्छी पोस्ट है बहुत ज़्यादा। आपका इसमें रिटन टेस्ट होगा या फिर ONLINE INTERVIEW होगा, दोनों में एक चीज़ होगी, बट आपका रिटन टेस्ट नहीं होगा, आपका ONLINE INTERVIEW होगा। इसमें वो डेट आपको ही बता देंगे ईमेल के थ्रू। एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं आपसे मांगा है। आ, देख लें क्या चीज़ लिखी है यहाँ पर। Candidate must indicate their state. जब अपना फॉर्म भरोगे तो स्टेट की प्रेफरेंस आपको देनी पड़ेगी। uh, क्या लिखा है, candidate must indicate their state of preference in their application only from the above mention city या location. Candidate the That fail to mention their state or preference will be considered. All India, all India candidate liable to the posted the transferred across cities all over India. ठीक है, ट्रांसफर भी होंगे और जब आप फॉर्म भरोगे तो अपने स्टेट और सिटीज़ को मेंशन कर देना। जो आपको मैंने स्टेट बताया है उसके आगे ही सारी सिटीज़ मेंशन की हुई हैं। आपको सैलरी अच्छी मिल रही है, काफ़ी फ्रेशर्स को अच्छी सैलरी दे रहा है ICMR। 31,000 यानी 31,000 पर मंथ सैलरी मिलेगी आपको। एज लिमिट देखो क्या है, अगर जनरल हो तो मैक्सिमम यानी कि 30 ईयर तक फॉर्म भर पाओगे, 21 टू 30 ईयर तक। अगर EWS हो 21 टू 30 ईयर, OBC हो तो 21 टू 33 ईयर, SC ST हो तो SC ST में अगर आप आते हो तो 21 से 35 ईयर तक फॉर्म भर पाओगे। आपकी ड्यूटीज़ क्या रहेंगी, आपको ऑनलाइन डाटा का काम करना है, आपको पेशेंट के इंटरव्यू लेने हैं, आपको केस हिस्ट्रीज बनानी है, आपको ऑफिशियल वर्क करना है, ठीक है, आपको प्रोजेक्ट से रिलेटेड वर्क करना है। यानी कि अगर आपका इंटरव्यू होता है तो इंटरव्यू से पहले data collection, report writing, case history, patient online interview, online Zoom meeting conduct करना, ये सब जो है वो पढ़ लेना, आपका इंटरव्यू ईजी हो जाएगा। जॉब की ड्यूरेशन क्या रहेगी, शुरू में आपकी 10 मंथ रहेगी। कॉन्ट्रैक्ट में बी रिन्यूड, आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो इंक्रीज होगा, ठीक है, इंक्रीज होगा आगे। अगर आप अच्छा काम करते हो तो आपका 10 महीने के बाद 3 महीने के लिए और इंक्रीज हो जाएगा, उसके बाद 3 महीने के लिए और इंक्रीज, ऐसा होता रहेगा आपका अगर आप अच्छा काम करोगे तो, यानी कि सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस करोगे तो। तो क्या लिखा है, field application form along with supporting document should be submit the email ID, email ID है ऑन बिफोर क्लोजिंग 16 सितंबर, 16 सितंबर शाम 5 बजे तक ईमेल कर देना। ईमेल कर दोगे तो अच्छे से ईमेल करना, सब कुछ मेंशन करना, ऐसी पोस्ट दोबारा नहीं मिलने वाली है आपको, ये बात याद रखिएगा मेरी, ठीक है। तो इसकी ईमेल आईडी कहाँ पर है, यहाँ देख लेना, ईमेल आईडी यहीं पर लिखी हुई है, 30 पोस्ट है, ये ईमेल आईडी है, ये ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पर भेज देना और अच्छे से एक बार खुद भी पीडीएफ को पढ़ लेना। और चीज़ देख लेते हैं ONLINE INTERVIEW में क्या क्या होगा आपका। लिखा है instruction to the candidate for the online interview, ठीक है। क्या लिखा है, candidate should enclose photocopies educational qualification, अगर एक्सपीरियंस है जिसमें एक्सपीरियंस मांगा है उसकी बात है, ठीक है। जैसे बीए में मांगा एक्सपीरियंस तो बीए वाला एक्सपीरियंस लाएंगे, एमए वालों के लिए एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। और एज लिमिट आपकी चेक कर लेना, एज लिमिट मैंने आपको बता दी है। अगर आप कोई काम कर रहे हो तो आपको एनओसी लगानी पड़ेगी, यहाँ लिखा हुआ है। और क्या चीज़ आपकी शुरू में कॉन्टैक्ट रहेगा, आपको कोई T A D A will not paid. जो चेन्नई जाएंगे इंटरव्यू देना है, जो जिनकी ऊपर है पोस्ट चेन्नई की वो उनका ऑफलाइन होगा, बाकी जो स्टेट वाइज है जिसमें 30 पोस्ट है वो ऑनलाइन होगा, ठीक है। आ, लिखा है यहाँ पर देखो पैरा नंबर, यहाँ पैरा नंबर 11 पढ़ते हैं। Date and time of online interview will be intimated by email separately to the eligible candidate. अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड होगा तो आपको ईमेल के थ्रू ये बता देंगे कि आपका ONLINE INTERVIEW होने वाला है, बट पढ़ते रहिएगा आप, मैक्सिमम बच्चों का इसमें सिलेक्शन होगा, ये मैं आपसे कह रहा हूँ, ठीक है। अगर फॉर्म इनकम्प्लीट भरोगे तो सीधे रिजेक्ट हो दे, कर दे, कर देंगे ये, तो मैक्सिमम बच्चे इस बार सिलेक्शन इसमें ले जाएंगे। और ये इसका फॉर्म है, देखो यहाँ पर application for the post of, ये पोस्ट है किस पोस्ट के लिए भर रहे हो, पूरा नाम लिखना है, पोस्ट का क्या क्या है, आ, कौन सा प्रोजेक्ट है वो लिखना है यहाँ पर, और क्या चीज़ें यहाँ पर लिख देना, अप्लाइंग फॉर किस कैटेगरी से हो आप कैटेगरी लिख देना यहाँ पर, और फिजिकल हैंडीकैप्ड हो या नहीं, एड्रेस कम्युनिकेशन यहाँ पर address, mobile number, ID mandatory है सब, ठीक है। ईमेल आईडी डालना क्योंकि उसमें आपको कॉन्टेक्ट करेंगे इंटरव्यू के लिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस की ज़रूरत है नहीं आपको।
अगर कोई पेपर पब्लिश करें तो ये तो मेडिकल वालों के लिए है, ये आपका काम का है नहीं। प्रोजेक्ट्स में कोई काम कर रहा है इंटर्न तो दे दे देना, अगर ये आपके लिए वैसे है भी नहीं, छोड़ देना। अगर कोई आपका अवार्ड्स मिले तो अवार्ड यहाँ पर डाल देना, ठीक है। और क्या चीज़ है, कैंडिडेट करेंटली वर्किंग, कोई वर्क, वर्क कर रहा है तो वो डाल देना। वेदर रिलेटिव एम्प्लॉयमेंट, कोई आपका, कोई आपको जानने वाला आपके रिलेटिव ICMR में काम कर रहा है तो वो फिल कर देना, ठीक है। अगर काम कर रहा है तो, नहीं तो मत करना भाई, इतना ही है, ठीक है, बस इतना। और जब ईमेल करोगे ना, जो पर्टिकुलर स्टेट वाला है उसको ईमेल करोगे तो एक बार पीडीएफ को पढ़ लेना कि ईमेल आईडी में लिख देना कि हम किस स्टेट में अप्लाई कर रहे हैं और हमें इस स्टेट में जाना है, ठीक है। यानी कि मैं आपको दिखाता हूँ पीडीएफ में क्या करना। जब आप ईमेल करोगे तो, तो यहाँ पर ईमेल आईडी में ये जो पोस्ट है तो यहाँ पर देखो, ठीक है, और ये पोस्ट है, तो यहाँ पर लिखा है एप्लीकेशन मस्ट बी सेंड, इसमें ये जो तीस पोस्ट है ना, तो लिखना है application for the post of project research assistant U S A I D J S I T B S C F project, पूरा नाम लिखना है सब्जेक्ट लाइन में ईमेल की कि आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, क्योंकि प्रोजेक्ट रिसर्च असिस्टेंट इससे ऊपर वाली पोस्ट भी है, उसका प्रोजेक्ट दूसरा है, बट प्रोजेक्ट का नाम ये जो मैंने मार्क करा है पूरा यहाँ पर हाईलाइट, इन पूरा हाईलाइट में लिखना है सब ईमेल के सब्जेक्ट लाइन में पूरा, ठीक है। उसके बाद जो सब्जेक्ट लाइन आएगी, वो जो पैरा आएगा बीच में, उसमें अपना प्रेफरेंस स्टेट और सिटीज़ को फिल कर देना, ठीक है। ये चीज़ इसमें है। बाकी कोई एक बार पीडीएफ को अच्छे से आप लोग रीड कर लेना। आ, मैं पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, इसको रीड कर लेना अच्छे से, आराम से बैठ के इसको पढ़ना। सिक्सटीन सितंबर इसकी लास्ट डेट है, सिक्सटीन सितंबर शाम पाँच बजे तक आपको ये फॉर्म भेजना है किसी भी हालत में। और मैक्सिमम बच्चे सिलेक्शन लेंगे इसमें, और सभी फील्ड के लिए वैकेंसीज है, तो वीडियो को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स तक। घबराना मत, पोस्ट ज़्यादा है तो आपके फ्रेंड्स का भी हो जाएगा, तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई तो ये मत सोचना कि आपका नहीं होगा दोस्त का हो जाएगा, इसलिए शेयर करता हूँ, शेयर कर देना। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। जल्द मिलते हैं इससे अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।